राहे करना एक अभेत और प्राचीन किला जिसका प्राचीन नाम रायरी था रायगड पहाडी इलाके में है और अजिंक के है अपने पिता शाहजी महराज के सुझाव को मान कर रायरी पहाडी के उद्दूंग शिखर पर चत्रपती शिवाजी महराज ने रायगड को बसाने का इरादा किया था यहां उन्होंने एक किला तथा प्रासाद बनवाया और वे यहीं निवास करने लगे इस प्रकार चत्रपती शिवाजी महराज के राज्य की राजधानी रायगड में ही स्थापित हुई रायगड चारों ओर से सयाद्री की अनेक परवत मालाओं से घिरा हुआ है और 1674 में चत्रपती शिवाजी महराज ने इसे अपनी राजधानी बनाया महा दर्वाजा किले का प्रवेश्टवार है महा दर्वाजे के बाहर की दोनों बाजू दो सुन्दर कमल कृती है दर्वाजे पर रखे इन दो कमलों का अर्थ किले के अंदर श्री और सरस्वती रह रही है महा दर्वाजे से दाएं और तकमक सिरे तक जो तटबंदी जाती है उसके पास बुरुज में ये चोर दिंडी बांधी है हद्दी तालाब कजशाला से आने वाले हाथी के सनान के लिए और पीने के लिए इस तालाब का उब्योग होता था महराज के राच्चा विशेग के बाद सब्त सागर और नदियों का तीर्थ इसी तालाब में डाला गया था इसलिए इसका नाम कंगा सागर पड़ा है कंगा सागर के दक्षिन तिशा में दो उँचे मनोरे दिखाई देते हैं उसे ही स्तंभ कहते हैं ऐसा कहा जाता है कि वो पहले पांच मनzinhoह हुआ करते थे जिस दर्वाजे से छत्रपती राजभवन में प्रवेश करते थे उसे बालखी दर्वाजा कहते है यही च्छत्रपती शिवाजी महराज का निवास्थान है जिसे राजभवन कहते हैं वाख दर्वाजा महराज ने महा दर्वाजा के साथ ही ये दर्वाजा बनाया इस दर्वाजे से उपर आना असंभव सा ही है मेना दर्वाजा ये दर्वाजा च्छत्रपती शिवाजी महराज की राणियों के लिए बनाया गया है उसी के आगे साथ अवशेश दिखते हैं जो राणियों के महल है सिंगहसन के सामने जो भव्य प्रवेश द्वार दिखाई देता है वही ये नगार खाना है ये महराज के दर्बार का मुख्य प्रवेश्द्वार भी था और ये बाले किले का मुख्य प्रवेश्द्वार है नगार खाने के सामने जो खुली जगा दिखाई देती है वो है होडी चामार शिवच्छत्रपती के पुदले के सामने दो पंतियों में जो भव्य अवशेश दिखाई देते हैं वही शिवाजी महराज के जमाने की बाजार पेट है कड़ पर जो छोटे मंदिर है वो शिरकाई के मंदिर है शिरकाई ये किले की मुख्य देवता है राइगर पर महादेव जी यानि जगदीश्वर का भव्य मंदिर है इसी मंदिर में छत्रपती शिवाजी महराज जगदीश्वर का दर्शन करने हर रोज आते थे मंदिर के प्रवेश द्वार की सीडियों के नीचे एक छोटा सा शिलालेख दिखाई देता है वो इस प्रकार है सेवेचे ठाई तत पर हिरोजी इंदर कर मंदिर के आवास में ही छत्रपती शिवाजी महराज की अश्टकूनी समाधी है महराज का महनिर्वान 1680 में इसी किले पर हुआ था तकमक दोग शिवराज चिकाल में इस ठेकाने से गुनहगारों को सजा मिलती थी कवी भूशन राइगड का वरणन करते हैं कि शिवाजी ने सर्व किले का आधार और विलास स्थान ऐसे राइगड किले पर अपना निवास किया ये किला बहुत बड़ा और विशाल है कि उसमें तीनों लोकों का वैभव समाया है राइगड पर राजा शिवाजी ने राजधानी बनाई और लोगों की इच्छा पूर्ण की हिंदवी स्वराज्ज की ये राजधानी आज भी अपना इतिहास बया करती है इसी उद्गार की अनुभूती राइगड देखने पर आपको जरूर होगी चत्रपती शिवाजी महराज की जय करता है